दोस्तों नमस्कार, एनसीईआरटी गणित कक्षा दसवीं में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली नौ दशमलव एक के प्रश्न संख्या बारह को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये video अच्छा लगे तो एक Like कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली video का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए video शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या बारह है, सात मीटर ऊंचे भवन के शिखर से एक केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है और इसके पाद का अवनमन कोण पैंतालीस डिग्री है। टावर की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो मैंने यहाँ सात सेंटीमीटर ऊंचा एक भवन बना लिया है और इधर एक टावर बना लिया है, ठीक है। अब कह रहा है कि भवन के शिखर से एक केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण कितना डिग्री है, साठ डिग्री है, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले यहाँ से यानी भवन के शिखर से ये जो केबल टावर के शिखर है इसका उन्नयन कोण साठ डिग्री करना है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ से यहाँ मिलाना होगा, तो आइए मिला लेते हैं। मिला लिए। अब इसके बाद क्या करना है कि यहाँ क्षैतिज रेखा बना देना है इस तरीके से, ठीक है। और ये जो मेरा कोण है यह कितने डिग्री का बनेगा, साठ डिग्री का बनेगा। अब आगे कह रहा है और इसके पाद का अवनमन कोण पैंतालीस डिग्री है। तो अब क्या करना है कि ये जो भवन है इसके शिखर से इस टावर के पाद का अवनमन कोण कितना कह रहा है, पैंतालीस डिग्री, ठीक है। तो अवनमन कोण का मतलब ये होता है कि जिसका कोण ऊपर से नीचे की ओर आए, ठीक है। तो आइए सबसे पहले इसको यहाँ से यहाँ मिला देते हैं। मिला दिया। अब ये कह रहा है पैंतालीस डिग्री है, तो लिख देते हैं पैंतालीस डिग्री। अब आपको यहाँ समझना ये है कि ये जो है ये जेड आकार का है, देखिए ये ऐसे आया है, ठीक है, फिर ऐसे आया और फिर ऐसे आया। तो जब जेड एंगल में होता है तो जितना डिग्री का कोण ए बनाएगा उतना ही डिग्री का कोण यहाँ भी बनेगा, तो ए भी बनेगा आपका पैंतालीस डिग्री का। अब इसके बाद इसका नाम दे देते हैं, तो इसका नाम दे देते हैं ए, इसका बी, सी, डी और इसका नाम दे देते हैं ई, ठीक है। यहाँ से यहाँ की दूरी हमें पता नहीं है तो इसको हम एक्स मान लेते हैं। और ये भवन है सात मीटर ऊंचा, तो जितना ऊंचा यहाँ से यहाँ है इतना ही ऊंचा यहाँ से यहाँ है, तो ये भी हो जाएगा सात मीटर ऊंचा, ठीक है। और इसको हम मान लेते हैं वाई, तो टोटल जो टावर की ऊंचाई है वो हो जाएगा मेरा वाई प्लस सात। अब इस चित्र के माध्यम से इसका स्टेटमेंट लिख लेते हैं। हल, माना कि ए बी एक भवन है, ए बी बराबर सात मीटर ऊंचा एक भवन है।
और y प्लस सात मीटर ऊंचा जो है वह क्या है, डीसी टावर है। तो y प्लस सात मीटर ऊंचा क्या है, डीसी एक टावर है। प्रश्नानुसार कोण डी ए ई, डी ए ई कितना है, साठ डिग्री, तो लिख लेते हैं साठ डिग्री। और कोण ई ए सी, ई ए सी कितना है, पैंतालीस डिग्री, और इतना ही है कौन सा, ए सी बी, तो लिख लेंगे बराबर कोण ए सी बी। अब समकोण त्रिभुज ए बी सी में त्रिभुज ए बी सी, सबसे पहले हम इस त्रिभुज में चल रहे हैं, ठीक है। आप चाहें तो इस त्रिभुज में भी पहले चल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ हम ये देख रहे हैं कि यहाँ लंब हमें पता है कितना, सात मीटर, और आधार हमने माना है एक्स मीटर, यानी कर्ण का जिक्र नहीं है और न ही हमें कर्ण निकालना है। तो लंब और आधार का संबंध साइन थीटा का जो त्रिकोणमितीय अनुपात है उसमें किससे है, तो हमें पता है कि लंब और आधार का संबंध जो है वह टैन थीटा से है। तो लिखेंगे टैन थीटा बराबर पी बटा बी, तो यहाँ पी का मान कितना है, ए बी है, तो लिखेंगे ए बी और बी सी, और थीटा का मान है पैंतालीस डिग्री, तो लिखेंगे टैन थीटा की जगह पे पैंतालीस डिग्री बराबर ए बी का मान कितना है, सात मीटर, तो सात मीटर हो जाएगा। और बी सी का मान हमने क्या माना है, बी सी माना है एक्स मीटर, तो इसको हम एक्स कर लेते हैं। तो टेन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है, एक होता है, सात बटा में एक्स। अगर हम इसका काम करते हैं, नीचे एक मान लेते हैं, तो एक्स एकम एक्स बराबर सात एकम सात, यानी एक्स का मान निकल करके आया कितना, सात मीटर। तो यहाँ हम लिख सकते हैं एक्स बराबर सात मीटर, ठीक है। और जब बी सी सात मीटर होगा तो ए ई भी क्या होगा, सात मीटर ही होगा, तो इसको भी हम लिख सकते हैं सात मीटर। अब चलेंगे, अब समकोण त्रिभुज ए ई डी में, ए ई डी में यहाँ हमने डी से ई की दूरी वाई माना है और ए से ई की दूरी यानी बी से सी की दूरी कितना निकल करके आया था, सात मीटर, तो यहाँ भी हमने सात मीटर लिख दिया है, ठीक है। तो आधार तो हमें पता चल गया, वाई हमें पता नहीं है, यानी हमें वाई निकालना है, ठीक है। तो कोण के सामने का भुजा लंब होता है, तो ए है लंब और ए है आधार, यानी लंब और आधार का संबंध यहाँ भी है। तो यहाँ भी हमें क्या करना है, टेन थीटा का फॉर्मूला लगाना है। तो लिखेंगे टेन थीटा बराबर क्या होता है, पी बटा बी होता है। तो पी का मान क्या है, डी ई, तो लिखेंगे डी ई, और बी का मान है ए ई, तो लिखेंगे ए ई। टेन थीटा कह रहा है, यानी थीटा का मान कितना है, साठ डिग्री, तो लिखेंगे टेन साठ डिग्री बराबर डी ई का मान क्या माना है मैंने, वाई माना है, तो लिखेंगे वाई बटा ए ई का मान कितना निकल करके आया था, सात मीटर, तो लिखेंगे सात मीटर। टेन साठ डिग्री का जो फार्मूला होता है वो होता है रूट अंडर तीन बराबर वाई बटे सात। तो अगर हम y बराबर करते हैं नीचे एक मान करके, तो क्या हो जाएगा, y एकम y और सात से रूट अंडर तीन में गुना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सात रूट अंडर तीन। तो अब हमारे पास y का मान सात रूट अंडर तीन निकल गया, ठीक है। तो हमें ज्ञात करना है टावर की ऊंचाई। तो टावर की ऊंचाई बराबर क्या है, y प्लस सात, यानी यहाँ से यहाँ की टोटल ऊंचाई क्या है, y प्लस सात मीटर है। तो आइए निकाल लेते हैं। अतः टावर की ऊंचाई बराबर डी सी बराबर क्या हो जाएगा, डी से ई की दूरी प्लस ई से सी की दूरी। तो डी से ई की दूरी y है, कितना निकल कर गया है, सात रूट अंडर तीन, तो लिखेंगे सात रूट अंडर तीन प्लस ई से सी की दूरी कितना है, सात। अब यहाँ क्या करेंगे, हम सात को कॉमन ले लेंगे, तो अंदर में बच जाएगा रूट अंडर तीन प्लस सात एकम सात, यानी सात इंटू रूट अंडर तीन प्लस एक मीटर। यही मेरा क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।